कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं jac Akansha 40 junior 2022। काफ़ी क्वेश्चंस है आपके मन में, सारे क्वेश्चन का मैं जवाब दूंगा, बस आपको वीडियो अंत तक देखना है। एक सारी बोलना चाहेंगे, सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के सफ़र, चलना भी ज़रूरी है मंजिल को पाने के लिए, चलना भी ज़रूरी है मंजिल को पाने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बहुत सारे क्वेश्चन मन में आते थे, जो फॉर्म है, आवेदन जो भरे हैं उसमें उसके रिलेटेड बहुत सारे आपको देखिए यहाँ पर जो jac Akansha 40 junior 2022 है वो वही लोग भर सकते हैं जो क्लास सेवन में है, एट में है, नाइन में है, टेन में, ठीक। इसके ये सारे भर सकते हैं। अगर आप क्लैट में जाना चाहती हैं या इंजीनियर में तैयारी करना चाहती हैं, मेडिकल में तैयारी करना चाहती हैं, यहाँ पर तैयारी आपका फ्री होगा अगर आप एग्ज़ाम यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले कुछ ना कुछ बच्चे सवाल कर रहे थे, उसका जवाब देने में आ गए। फॉर्म का प्रिंट आउट कहाँ जमा करें? देखो फॉर्म का प्रिंट आउट जो बाबू तुम जमा करोगे वो अपने डीईओ ऑफिस में, यानी तुम जिस ज़िले में रहते हो उस ज़िले का डीई ऑफिस में तुम ये जो फॉर्म मिलेगा, तुम कैफ़े में अगर आवेदन जो ऑनलाइन जो फॉर्म भरे होगे तो यहाँ पर एक प्रिंट आउट निकलेगा, यानी जो रिसीविंग स्लिप मिलेगा उसको आपको डीई ऑफिस में जमा करना है। एक्चुअली यानी डीई ऑफिस मैंने अगर हम हिंदी में इसका बात करें तो आपको इस परीक्षा फॉर्म के साथ, मतलब ये जो आपको शिक्षा, जो जिला शिक्षा पदाधिकारी है वहाँ पे आपको जाकर इस प्रिंट आउट को जमा करना है। अब आप मन में सवाल आ रहा है ये कि जो प्रिंट आउट जो हमने कैफ़े से निकाला, यानी हमने आवेदन कर लिया, ऑनलाइन फॉर्म भर दिया, उसके बाद एक प्रिंट आउट निकला, यानी रिसीविंग स्लिप निकला, रिसीविंग फॉर्म, उसको अब हम उसको अब हम डी ऑफिस के उसको तो जमा करेंगे, साथ में कोई डॉक्यूमेंट भी जमा करेंगे। तो इसका क्वेश्चन का भी जवाब ले लेते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। देखो बच्चों, अगर तुम जनरल कैटेगरी में आते हो, यानी जनरल तुम सेलेक्ट किए हो, तो तुमको कोई तुमको बस उस फॉर्म को, यानी जो प्रिंट आउट फॉर्म निकला है, जो कैफे से तुम्हारा निकला है, उसको डीई ऑफिस में अपने ज़िले के जिस जो भी डीईओ ऑफिस है आपका, जिस मतलब आपका ज़िला का जो भी डीई ऑफिस है, वहाँ पता कर लेना कि इस ज़िला का डीई ऑफिस कौन सा है। गूगल में भी सर्च कर सकते हो। तो डॉक्यूमेंट लगा, मान लो अगर जनरल है तो कोई तुमको डॉक्यूमेंट लगने का जरूरत नहीं है। मान लो तुम अगर दिव्यांग हो, दिव्यांग हो तो तुमको दिव्यांग प्रमाण पत्र देना होगा। अगर तुम सिलेक्शन सेलेक्ट किए हो कि तुम दिव्यांग हो तो दिव्यांग प्रमाण पत्र, या तो जाति प्रमाण पत्र, अगर तुम किसी आ, मतलब ये सबको आरक्षित कोटि के अभ्यर्थी के लिए, यानी आरक्षण के मिलेगा ये सबको। कौन कौन सा, एससी में आते हो, एसटी में आते हो, बीसी वन या बीसी टू, तो तुमको सबको जाति प्रमाण, यानी ये जो प्रिंट आउट फॉर्म निकलेगा उसके साथ तुमको ये जाति प्रमाण पत्र या दिव्यांग प्रमाण पत्र उसके साथ उसको अटैच करके तुमको डीई ऑफिस में जमा करना। ये भी चीज़ क्लियर हो गया, ठीक है। तीसरा एक कुछ पॉइंट आता है कि स्कूल से वेरीफाई करवाना होगा। देखो स्कूल से वेरीफाई नहीं, स्कूल से वेरीफाई करवाना होगा नहीं करवाना होगा, वो डिपेंड करता है आपके ज़िले के डीई ऑफिस में। अगर वो बोलते हैं कि आपको पहले डी स्कूल से वेरीफाई करना करवाना होगा तब आपको जाना पड़ेगा स्कूल, अदरवाइज डीई ऑफिस पर डिपेंड कर रहा है यहाँ पर, ठीक। ये चीज़ क्लियर हो गया। अच्छा, परीक्षा टाइप क्या होगा, यानी जो परीक्षा के क्वेश्चन आएंगे आपके ओ एम आर सीट पर होंगे, ठीक, ये भी चीज़ क्लियर है, ओ एम आर सीट पर होंगे। एग्जाम क्वेश्चन लेवल जो रहेगा, लगभग तुमको पता है कि तुम क्लास सेवन में हो, एट में हो, नाइन में हो, टेन में हो, भर सकते हो, तो लगभग टेन के अंदर ही क्वेश्चन क्लास टेन से नाइन एट सेवन से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, ये भी चीज़ क्लियर है। उसके बाद सिलेबस क्या होगा, देखो बाबू सिलेबस तो आ, अभी फ़िलहाल निकला नहीं है, सिलेबस निकलने के बाद ही मालूम होगा कि तुम्हारा क्या सिलेबस रहेगा, इसके बारे में अभी कोई आइडिया नहीं है हम लोगों को, ठीक है। तो सिलेबस जब निकलेगा तो हम आपको यहाँ पर क्लियर तरीके से बता देंगे। पंद्रह सितंबर से तीस सितंबर तक आपका लास्ट डेट है, तीस सितंबर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। उसके बाद आपको दो चार दिन का प्रिंट आउट आप जमा कर सकते हैं दो चार दिन बाद भी, लेकिन आप पंद्रह से तीस जो ऑनलाइन वाला काम है वो किसी कैफ़े में कर लिया, अपने से मत कीजिएगा, मोबाइल से मत कीजिएगा, अपना बस आपको ऑनलाइन जाकर आपको, यानी ऑनलाइन जाकर बोल रहे हैं, मतलब कैफ़े जाकर आपको ये सब काम करना है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्म का प्रिंट आउट जमा करने का डेट, देखो फॉर्म का प्रिंट आउट का जमा करने का डेट हमने बताया कि पंद्रह सितंबर से तीस सितंबर तो आपका जो आवेदन करने का डेट है ऑनलाइन जो हो रहा है, लेकिन आप दो चार दिन बाद भी अपना जो प्रिंट आउट है वो जमा कर सकते हैं, लेकिन हम फिर भी कहेंगे कि पंद्रह से तीस सितंबर के अंदर ही कर दो। समझ में आ रही बात, लेट करने से क्या फ़ायदा, ठीक, ये भी चीज़ क्लियर हो गया। लगभग सारे आ, हमने आपको यहाँ पर क्लियर तरीके से सारे कुछ। अच्छा, सेंटर कहाँ पड़ेगा, देखो जो सीनियर आकांक्षा जो फोर्टी का जो एग्ज़ाम हुआ था उस केस में उस समय सेंटर रांची पड़ा था, हो सकता है आपके ज़िले के अंदर ही आपका सेंटर पड़ जाए। और साथ में एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड जब आएगा तो सारी जानकारी तुमको मिल जाएगी, तुम्हारा सेंटर क्या है, एग्ज़ाम डेट के बारे में सारा कुछ तुमको नॉलेज मिल जाएगा उसके बारे में, एडमिट कार्ड आ जाएगा तो ठीक है, ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है। और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और और भी कोई अगर दिक्कत है तो एक बार आप कमेंट कीजिएगा, उस पर हम जवाब देंगे आपको, ठीक है। कोई भी अगर प्रॉब्लम होता है किसी भी चीज़ में तो याद रखना, सारे कुछ हम बता दिए कि जो भी फॉर्म का प्रिंट आउट लगेगा, प्रिंट आउट के साथ अपना कुछ, अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो जाति प्रमाण पत्र या दिव्यांग प्रमाण पत्र, इसका भी ये आपको डॉक्यूमेंट लगेगा, ठीक है। एक मन में क्वेश्चन आता था बच्चों लोग का कि अगर किसी चीज़ में गलती हो गया तो उसको सुधारेंगे कैसे, तो देखो अगर गलती हुआ तो कैसे सुधारेंगे, तो यहाँ पर आपको क्लियर तरीके से बता दें कि गलती हुई तो सुधारा नहीं जा सकता है, क्योंकि अभी एडिट का ऑप्शन नहीं आ रहा। हो सकता है कुछ दिन बाद एडिट का ऑप्शन आए तभी सुधारा जा सकता है, इसलिए अपने से मत भरो, मोबाइल से मत भरो, जाओ किसी नज़दीकी कैफ़े में जाकर भरो, ठीक है। इसलिए इस चीज़ का भी ख्याल रखना है ना। तो आई होप वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। Thank you so much for watching this video.